नमस्कार, और आप देख रहे हैं plpl. फतेहाबाद के गांव जांडली में देर रात को चोरों ने एटीएम लूट की वारदात को अंजाम देना चाहा और गैस कटर की मदद से एटीएम को काटने की भी कोशिश की, लेकिन ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दे दी और पुलिस मौके पर पहुंच गई। लेकिन इसी बीच चोरों ने पुलिस की गाड़ी पर पत्थर फेंकने शुरू कर दिए और फरार हो गए। जीप में भारी संख्या में पुलिस थी, लेकिन चोरों के सामने जाने की किसी की हिम्मत नहीं हुई। जिसके बाद मीडिया कर्मियों ने एसएचओ को इस संबंध में जानकारी लेनी चाहिए और बाइट मांगी तो एसएचओ ने मीडिया कर्मियों को ही जेल में डालने की धमकी दे दी। इसके बाद एसपी के हस्तक्षेप के बाद भूना थाना के एसएचओ देवेंद्र सिंह ने मीडिया से बातचीत की और मामले की जानकारी दी। मामले के अनुसार गांव जांडली में देर रात को चोरों द्वारा एसबीआई के बैंक एटीएम को निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा कि गैस कटर की मदद से चोर एटीएम को काट रहे थे। उसी समय ग्रामीणों ने देख लिया और जानकारी पुलिस को दे दी, लेकिन पुलिस चोरों को नहीं पकड़ पाई। चोरों ने ईंट मारकर पुलिस की गाड़ी का शीशा भी तोड़ा, परंतु गब्बर की पुलिस चोरों के डर से गाड़ी से बाहर ही नहीं निकल पाई। जब मीडिया कर्मियों ने इस संबंध में भूना थाना के एसएचओ देवेंद्र सिंह से बात करनी चाहिए तो एसएचओ साहब ने मीडिया को ही कहा कि इन्हें अरेस्ट कर लिया जाए। मीडिया से बदसलूकी करते हुए उन्हें बाहर निकाल दिया, लेकिन महोदय को शायद ये पता नहीं था कि मीडिया कर्मियों का मोबाइल ऑन है और सारे मामले का वीडियो भी बन गया। यही कारण था कि मोबाइल में बना वीडियो पूरा दूध का दूध और पानी का पानी कर गया। जब मीडियाकर्मी वहां पहुंचे तो एसएचओ साहब चोरों को पकड़ने की बजाय थाने में सर्दियों की धूप का आनंद ले रहे थे। इतना ही नहीं, पुलिस ने खुद ही एटीएम लूट का सीसीटीवी कैमरा भी गायब कर दिया ताकि ये खबर ही न चल पाए और ज़्यादा फजीहत से बचा जा सके। हालांकि मामले में फतेहाबाद के एसपी विजय प्रताप सिंह के हस्तक्षेप के बाद भूना थाना प्रभारी देवेंद्र सिंह ने मामले की जानकारी भी दे दी, जिसमें बताया जा रहा है कि पुलिस चोरों के डर से जीप से बाहर नहीं निकली और चोर महाशय फरार हो गए। हालांकि हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज पुलिस के व्यवहार को सुधारने का लाखों यत्न कर रहे हैं, लेकिन जब मीडिया कर्मियों से ही पुलिस इस तरह से पेश आती है तो आम जनता का क्या होगा, इसका अंदाजा साफ है और लगाया भी जा सकता है। हालांकि इस मामले में मीडिया कर्मियों द्वारा डीजीपी महोदय को भी पूरी मामले की जानकारी दे दी गई है और वीडियो भी भेज दिया गया। plpl फतेहाबाद से राजेश भांबू की विशेष रिपोर्ट।
वो बैंक वाले मामले में बैठ चाहिए जी आपकी।
अभी तो नहीं देंगे मेरे भाई, अभी तो हम लग रहे हैं।
नहीं, हमारे को उसमें पकड़े हुए बंदे नहीं चाहिए, जो घटना ये भी बताएंगे ना सर आप।
नहीं फिर वो पीआरओ से ले लो ना आप।
पीआरओ की बाइट थोड़ी देता है, आप बात करो। पीआरओ ने तो ये कहा आप भुना थाने जाओ।
तो आप इतने लाल पीले क्यों हो मेरे भाई?
नहीं नहीं सर, आपने मुझे कहा मैं बाहर, आपने मुझे ये कहा सर मैं बाहर हूँ, मैं तो टीम में लेके जा रहा हूँ, बैठे आओ थाने में, एक बात बताओ जी।
अभी तो आए हो, आए पानी। मैं हाँ तो मैं अभी आया हूँ मेरे भाई, अब फिर निकल रहा हूँ।
चलो हमारे को तो जी बाइट चाहिए एक।
एक बार मंत्री को छोड़ गया, उसको एमएलए साहब को छोड़ गया हूँ अभी तो एक बार।
चलो एमएलए साहब को तो छोड़ दियो जी, कोई नहीं हमारे सर, हमारे को ना बाइट
आप तो धक्का करने लाग रहे हो यार, कमाल की बात है। आप कोऑपरेट करने वाले हो हमें या हमें
पता क्या है जी, घटना रात
कर रहे हैं सर
दबाने वाले हो क्या?
ना ना घटना रात की है, नहीं
पता नहीं, आप तो ऐसी बात कर रहे हो, आप धक्के से और क्या।
सर घटना रात की है जी, घटना रात की है सर, इसलिए।
घटना रात की है।
और आप बच क्यों रहे हो सर?
तो आप ऐसे क्यों दबा रहे हो मेरे को? मैं कहाँ बच रहा हूँ?
आप बच रहे हो जी बाइट देने से?
मैंने क्या बचा है?
नहीं नहीं, आप बच रहे हो सर।
आप है ना मिसबिहेव मत करो पहले तो, फिर आप कहोगे कि पुलिस मिसबिहेव कर रही है।
सर हमें सिर्फ ये चाहिए, हमें सिर्फ ये,
हमने तो कोई बीच में
तो आप इतने जोश में क्यों आए? 2 मिनट तो शांति से रहो। क्या कर रहे हो आप?
चलो खड़े हैं जी, चलो 2 मिनट शांति से खड़े हैं जी।
ये बात क्यों खड़े हो? बैठो, मैं कुर्सी में बैठता हूँ।
नहीं नहीं, हम खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप अपना काम कर लो, कोई नहीं सर, आप कर लो काम।
क्यों खड़े हो? कमाल की बात है यार, ये बिहेवियर तो अच्छा नहीं है भाई।
हाँ नहीं, बिहेवियर नहीं है सर।
क्या नाम है आपका? क्या नाम है आपका?
सर कमाल कर रहे हो आप। मेरा नाम जितेंद्र मोंगा है जी, जितेंद्र मोंगा नाम है जी मेरा, बताओ कहाँ।
नहीं तो आप ऐसा बिहेव क्यों कर रहे हो? एक एसएचओ के साथ इतनी बदतमीजी क्यों कर रहे हो भाई?
हाँ खींच लो फोटो।
भिड़ते ही 5 आदमी है बीच में,
हम सिर्फ बाइट के लिए बात कर रहे हैं सर, हमने क्या करना है आपका?
तो बाइक दे देंगे। आप आए हो, आप हो गए सीधा सीधी है।
आप कह रहे हो अभी मैं जांच कर रहा हूँ सर, आप कह रहे हो
कैमरे वाले बुला लो बाजार तक, कैमरे वाले बुला लो
हाँ तो कोई बात नहीं,
सर, सर
सर,
क्या दिक्कत है?
हम सिर्फ बाइट के लिए कह रहे हैं सर आपको।
कैमरे वाले बुला लो बाजार से।
फालतू बात क्यों करे भाई तू?
तो आप फोटो खींच रहे हो ना, कोई वो थोड़ी ना खींच लो आप,
अब खींचूंगा, तुम्हें खींच सकते हो,
हमें सर, हमें
खींचो ना,
हमें कोई पावर नहीं है।
हम आप फोटो खींचो, वीडियो बनाओ, वो
ना खींचो खींचो,
मैं सरकारी मुलाजिम से मिसबिहेव मत करो।
आपका अधिकार है, वो आपका एक मिनट चुप सर, आपका अधिकार है सर वो
मिसबिहेव तो कर ही रहे हम।
तो आप एकदम ऐसे अभी हो रहे हो, आप अपनी ड्यूटी कर रहे हो।
फोटो खींचना, फोटो खींचना सर, फोटो खींचना आपका अधिकार है।
मैंने कोई 2 मिनट बात भी होती होगी शांति से।
हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं जो बैंक में ATM,
1 मिनट रुकिए आप, 1 मिनट रुकिए आप। आप क्या नाम है तेरा?
सर नाम है जी,
मेरा नाम साहिल बुखाया है।
मीडिया वाला होगा, अपने घर होगा, थाने में खड़े एक सरकारी आदमी से बदतमीजी कर रहे हैं,
कहाँ बदतमीजी करी है?
बदतमीजी नहीं, हमने बदतमीजी नहीं करी, हम सिर्फ बाइट के लिए, हम
दबाव डाल रहे हैं पुलिस के ऊपर, बुला रहे दो मुलाजिम।
कोई बात नहीं, बुला
क्या नॉनसेंस है,
सिर्फ बाइट के लिए कह रहे हैं।
नहीं, हमें बात करें
कमाल की बात है यार।
मैं एसपी साहब से बात कर लेता हूँ, कोई नहीं, एसपी साहब से बात।
आप कर ले एसपी साहब से बात, तू क्या करेगा? मैं करूंगा एसपी, मैं तेरे भीतर नहीं दे दूंगा,
हाँ करो करो करो,
बैठे तो मुकदमा बात करे, हमें भी बुला रखे पंचायत रोड पर।
कभी दिमाग खराब हो रहा हो। बुला रहा अपने लोकल मीडिया वालों को भी बुलाओ।
कोई बात नहीं सर।
क्या नॉनसेंस है? कौन मना कर रहे हैं?
मैं सर बात करूँ, आपकी एसपी साहब से बात करवाता हूँ, तुम रुको से।
कोई बात होती होगी, मैं कर लूंगा, आप क्या कर
हाँ रुको 2 मिनट। ये एटीएम लूट का एक मामला है जी जांडली में, क्या मामला है जी पूरा, आप क्या कार्रवाई कर रहे हो जी?
लोगे? ये भुना थाने के एरिया में जांडली खुर्द गांव पड़ता है, वहाँ पे एसबीआई बैंक की एक शाखा है और शाखा के साथ ही मेन रोड पे एटीएम लगा हुआ है। तो रात को करीब 12:30 बजे के आसपास मुझे सूचना मिली कि वहाँ पे कोई उसके अंदर घुस के एटीएम तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस सूचना पर मैं अपनी पुलिस पार्टी के साथ तुरंत मौके पे पहुंचे। तो वहां देखा कि एक इनोवा सफ़ेद रंग की जो गाड़ी थी, उस गाड़ी में कुछ लोग बैठे थे। गाड़ी स्टार्ट अवस्था में थी और हमने जैसे ही वहां पहुंचे तो उन्होंने पुलिस पार्टी पे हमला कर दिया पत्थरों से। हमने उनको पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वो गाड़ी भगा के भागने में कामयाब हो गए। फिर भी हमने काफ़ी तलाश की, लेकिन पकड़ नहीं पाए।
तो कितने संख्या थी जी, पता लगा जी उनको?
वो कम से कम 5 लोग थे, हो सकता है ज़्यादा भी हों।
ATM में पता लगा जी कोई कैश वगैरह गायब हो गया?
ATM से अभी हमें सरकारी उससे बैंक की तरफ से अभी कोई पता नहीं लगा है कि ATM में कितना कैश था। और जहां तक हमने अब तक की जांच की है उसमें कोई ऐसी बात सामने नहीं आई कि ATM से बैंक चोरी हुआ है या चोर लेके गए हो।
तो मामला दर्ज कर लिया गया जी इसमें?
हाँ, रात को ही एफआईआर रजिस्टर्ड कर दी थी, इन्वेस्टिगेशन तफ्तीश की जा रही है।
तो पुलिस की गाड़ी पर पत्थर भी मारे हैं जी।
हाँ, पुलिस की गाड़ी पे एक ईंट जो है वो लगी है, जिससे शीशा भी जो है लेफ्ट साइड का फर्स्ट विंडो का क्रैक हुआ है, टूटा है।